ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। और स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में, होम्योपैथिक में देखो, आयुर्वेदिक के अंदर भी खूब दवाइयाँ हैं, होम्योपैथिक में भी खूब है, लेकिन अब आयुर्वेदिक दवाई बनाने में करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। आज मैं आपको जो अपने ये मसूड़े होते हैं, ये दांतों के ऊपर, मेरे भी मसूड़े ख़राब हो रहे हैं, तो इन मसूड़ों के अंदर अपन जो खाते हैं वो भोजन के कण हैं जो फंस जाते हैं और वहाँ पड़े पड़े है जो फिर सूजन आ जाती है और मसूड़ों से पस निकलना शुरू हो जाता है, मसूड़े अपनी जगह छोड़ देते हैं। तो इसका आयुर्वेदिक के अंदर तो यही है कि कोई चीज़ से कुल्ले करो या वो जो भी है वो बताऊंगा। पहले सबसे पहले मैं आपको होम्योपैथिक में देखिए, दांतों को प्रतिदिन साफ न करने की वजह से भी दांत कमज़ोर होकर झड़ने लगते हैं, दांतों में कीड़े लग जाते हैं तथा दांत खोखले होकर सड़ने लगते हैं, जिससे मसूड़ों से खून व पीप निकलता रहता है। इस प्रकार के दांतों के रोगों की चिकित्सा जल्दी न करने पर पायरिया हो जाता है। इस रोग में मसूड़े सूख जाते हैं, मुंह से बदबू आती है और मसूड़ों से खून निकलता रहता है। दांतों के रोगों में भोजन करने के एक ठंडा पानी पीने से तेज दर्द होता है। अब इसकी जो होम्योपैथिक में दवाइयाँ हैं जो इस प्रकार की जो प्रॉब्लम होती है, नंबर एक की दवा है मर्कसोल तीस पोटेंसी, दिन में तीन बार या चार बार पंद्रह बीस दिन। मसूड़े सूज कर मुलायम हो गए हों और मुंह से बदबू आती हो तो ऐसे लक्षणों में मर्कसोल औषधि की तीस या छः पोटेंसी का सेवन करने से सूजन बदबू ठीक हो जाती है। अगली दवा है कैलेंडुला। यदि दांतों में पायरिया हो गया हो और मसूड़ों से खून आता हो तो कैलेंडुला औषधि की तीस पोटेंसी दिन में तीन बार कुछ दिन लेने से लाभ मिलता है। अगली दवा है केली कार्ब।
मसूड़े सूज जाने या अन्य रोग के कारण वे ढीले पड़ जाते हैं। इस तरह मसूड़े ढीले होने के कारण दांत हिलने लगते हैं और झड़ने लगते हैं। इस तरह के लक्षणों में कैलिकार्ब तीस पोटेंसी चार चार घंटे के अंतर से दस बीस दिन लेने से समस्या ठीक हो जाती है। अगली दवा है स्टेफिसेग्रिया। स्टेफिसेग्रिया मसूड़ों के अलावा और भी जैसे आंख में स्टाई अंजन आ रही होती है, उसकी पेटेंट दवा है। और मर्दों के सेक्स प्रॉब्लम की पेटेंट दवा है। और स्टेफिसेग्रिया जैसे कोई शरीर में सर्जरी किसी चीज़ से हुई हो डॉक्टर से, और उस जगह पे अगर दर्द बना रहता है, जैसे मान लीजिए कि आपके हाथ की सर्जरी हुई, कोई फोड़ा फुंसी या जो कुछ भी हुआ, तो डॉक्टर ने सर्जरी करके आपको ओके कर दिया और आप ठीक होने के बाद में भी लंबे समय से उसमें हल्का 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 दर्द महसूस करते हैं, तो ये इतिहास मिलना चाहिए कि सर्जरी से ही ये ऐसा हुआ है। तो ऐसी स्थिति में स्टेफिसेग्रिया एक हज़ार की एक खुराक ले लें, ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। अब एक ही दवा कितने काम करती है। हाँ, अगली दवा जो पस पड़ जाती है, गन पाउडर। गन पाउडर बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, जो बंदूक का पाउडर, गन पाउडर का मतलब होता है बारूद, जो पहले बंदूक के अंदर यूं भर करके और ऐसे डंडी चलाते थे, वो सिस्टम था। अब तो आजकल न मालूम क्या क्या हो गया। तो गन पाउडर वो जो काला बारूद होता है जो पटाखों में भरा जाता है, उससे ये गन पाउडर दवा बनी है अमृत के समान। इसके लक्षण है कि मसूड़ों में सूजन पस निकलती है तो गन पाउडर ये थ्री एक्स के अंदर ही सबसे बढ़िया काम करता है। हालांकि गन पाउडर सिक्स एक्स तीस इनमें भी लोग काम में लेते हैं, लेकिन इसके सबसे अच्छे रिजल्ट थ्री एक्स में ही मिलते हैं। गन पाउडर पाउडर में भी आता है और टेबलेट में भी आता है और बिल्कुल सेफ दवा है। महीना बीस दिन ले लो, दिन में तीन बार ठीक हो जाओगे। इसकी three X potency gun powder मसूड़ों में फोड़े या सूजन या पस, इस तरह की प्रॉब्लम में ये काम आती है। अगली दवा है सिस्टस, मसूड़े फूलने और उसमें पस निकलने के साथ रोगी में उत्पन्न विभिन्न लक्षण जैसे मुंह में ठंडापन का महसूस होना, जीभ को बाहर निकालने में कष्ट होना, मसूड़ों में सड़ान तथा उनमें से खून आना, अंगों में ठंडक महसूस होना, इस तरह के लक्षणों में सिस्टस औषधि की तीस शक्ति दिन में तीन बार कुछ दिनों तक देनी चाहिए। अगली दवा है साइलिशिया, जो बायोकेमिक की है। यदि मसूड़ों सूज गए हैं और दांत व मसूड़ों में दर्द होता हो तो जिसमें से ठंडी या गर्म चीज़ों के सेवन से आराम मिलता हो तो ऐसे लक्षणों में साइलिशिया तीस पोटेंसी दिन में तीन बार देना चाहिए। अगली दवा है क्रियोजोट, जो फिनाइल से बनी है। मसूड़ों का छील जाना, चोट लगने या अन्य कारणों से खून आना, दांतों का काला हो जाना, दांतों का खुरदरे होना आदि इस तरह के लक्षणों में क्रियोजोट औषधि तीस पोटेंसी दिन में तीन बार पंद्रह दिन लेने से लाभ मिलता है। तो आज मैंने आपको मसूड़ों से पस, मसूड़ों की तकलीफ, मसूड़ों में सूजन आदि की होम्योपैथी की दवा की जानकारी दी। वीडियो अच्छा लगे सब्सक्राइब करें।